नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक नई वीडियो में। और इस वीडियो में हम लोग यूपी scholarship से रिलेटेड कुछ पॉइंट पे बात करने वाले हैं। कुछ लोगों का स्टेटस जो है इस बार भी गलत दिखा रहा है करेक्शन करने के बावजूद, और कुछ लोगों का सही दिखा रहा है। तो उसी के आधार पे हम आपको बताएंगे कि किनका जो है यूपी scholarship आ सकता है और किसका नहीं आएगा। ठीक है, हमारे पास दो स्टेटस है, उसी के आधार पे आपको हम समझाने वाले हैं। तो ये पहला स्टेटस है, इसमें देखिए इनके स्टेटस में आप यहाँ नीचे देख सकते हैं क्या दिया है, वेरीफाइड। ठीक है, इनमें वेरीफाइड दिखा रहा है तो इनकी जो है यूपी scholarship आएगी। दूसरा स्टेटस देखते हैं, और ये हमारे पास दूसरा स्टेटस है, इसमें आप देखिए बिल्कुल यहाँ नीचे चलेंगे तो यहाँ पे देखिए ये बैंक के ऑप्शन में इनमें क्या दिखा रहा है, आईएफएससी कोड जो है ये बता रहा है कि प्रेजेंट नहीं है, यानी वर्तमान में ये आईएफएससी कोड नहीं है। तो ऐसा इसलिए दिखा रहा है क्योंकि पहले जो है अलग अलग बैंक थे, लेकिन बाद में जब दो बैंक एक में मिल गए तो उनका जो आईएफएससी कोड है वो बदल गया। तो इसको आपको करेक्शन के टाइम चेंज कर देना चाहिए था और एप्लीकेशन दे देना चाहिए था। लेकिन जिनका स्टेटस हम दिखा रहे हैं इन्होंने एप्लीकेशन भी दिया था, करेक्शन भी किया था, फिर भी ऐसा गलत दिखा रहा। तो अब इनको क्या करना चाहिए, तो ये है कि अभी ये कुछ नहीं कर सकते हैं। ठीक है, और बाकी बहुत से लोगों के यहाँ नीचे जो है दिखाता है इनकरेक्ट या और कुछ दिखाता है, तो जिनके में इनकरेक्ट दिखा रहा है वो भी अभी भी कुछ नहीं कर सकते हैं। जब ऑप्शन कोई नया आएगा, कोई नोटिस अलग से आएगी, उसी के आधार पे कुछ कर सकते हैं। ठीक है, लेकिन जो है जिसके में ऐसा दिखा रहा तो उनकी scholarship नहीं आएगी।